Welcome back to my channel. सिर्फ दो बार पी लो, पेट की चर्बी मोमबत्ती की तरह पिघल जाएगी। दोस्तों, आजकल के जीवन में हो रहे बदलाव, खान पान में हो रहे बदलाव के कारण हमारे पेट में चर्बी का जमा होना आम बात है। यह एक्स्ट्रा चर्बी बहुत सारे रोगों को लेकर आती है, जिसके कारण लोग अपने पहनावे में बदलाव लाते हैं और उनका जीवन बहुत तरीके से बदल जाता है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा रेमेडी लाया हूँ जिसके मात्र दो बार के उपयोग से आप बढ़ी हुई चर्बी और बढ़े हुए मोटापे को बिल्कुल मोमबत्ती की तरह पिघलाकर आप भी एक फिट शरीर के मालिक हो सकेंगे। दोस्तों, होता यह है कि जब आपकी पेट की चर्बी बढ़ जाती है या शरीर में चर्बी बढ़ जाती है तो वह बहुत सारे रोगों को निमंत्रण देती है, जिसकी वजह से आपको हाई बीपी, शुगर और ब्लड प्रेशर की समस्या होने लगती है इस मोटापे और चर्बी के कारण। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेकर आया हूँ जिसकी मदद से चर्बी मात्र दो बार के उपयोग से बिल्कुल ही पिघल जाएगी और पाँच दिन में मात्र पाँच बार के उपयोग में पंद्रह किलो वजन आपके शरीर का कम हो जाएगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके लिए आपको सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों वो है तुलसी। यह भी तुलसी की पत्ती हैं जो आपको आसानी से कहीं भी उपलब्ध हो जाएंगी। दोस्तों, तुलसी की पत्ती में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपके मोटापे को कम करते हैं, आपके पेट की चर्बी को कम करते हैं और आपके वजन को कम करने में मदद करते हैं। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो आपके शरीर के मेटाबॉलिज्म को तेज करती हैं, आपके खून संचार को तेज करती है, साथ ही आपके उच्च बीपी, कोलेस्ट्रॉल और हाई बीपी, शुगर जैसी समस्याओं को दूर करती है तुलसी की पत्ती। इसके साथ ही तुलसी की पत्ती आपके पेट में हो रहे बदलाव को भी ख़त्म करती है। तुलसी की पत्ती में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपके पेट में कब्ज़, एसिडिटी और अपच को भी ख़त्म करते हैं। तो आपको तुलसी की पत्ती लेनी है और इसमें क्या करना है दोस्तों, आपको तुलसी की पत्ती लेनी है और तुलसी की पत्ती को आपको पानी में भिगो कर रखना है और उसको उबाल लेना है। दोस्तों, मैं आपको एक बार फिर बता रहा हूँ, तुलसी को पत्ती को पानी में लीजिए और इसे पानी को गैस पर उबाल लीजिए। कुछ इस प्रकार का पानी बनकर तैयार हो जाएगा। यह तुलसी के पानी का रस है, यानी पानी है, जिसे मैंने गैस पर उबाल लिया है। अब इसमें जो अगली चीज़ आपको इस्तेमाल करनी है दोस्तों, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, जिसे हम कहते हैं नींबू। दोस्तों, नींबू विटामिन सी पाया जाता है, साइट्रिक एसिड पाया जाता है, जो आपके पेट की चर्बी को कम करता है, आपके मोटापे को कम करता है और आपके वजन को कम करने में मदद करता है। साथ ही दोस्तों, नींबू आपके पेट में ऐसे तत्व उत्पन्न करता है जिसकी वजह से आपके पेट की चर्बी पिघलने लगती है, आपके पेट का वजन कम होने लगता है और आप मात्र कुछ दिनों के अंदर आपका वजन और चर्बी कम हो जाती है। साथ ही नींबू के रस में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं दोस्तों जो आपके कब्ज़, एसिडिटी और अपच को भी ख़त्म करते हैं।
साथ ही यदि आपको उच्च फैट है, आपको फैट की समस्या है, आपको बीपी की समस्या है, शुगर की समस्या है, तो नींबू का रस इन सभी समस्याओं को भी दूर करता है। तो दोस्तों मैंने क्या किया है, मैंने इस आधे नींबू को काट लिया है और इस आधे नींबू के रस को इसमें आपको मिला देना है। दोस्तों इसमें थोड़ा सा रस मिलाना है आपको, आधा नींबू के बराबर आपको इसमें रस मिला देना है। जिस प्रकार मैंने इसमें आधा नींबू मिला दिया है। अब इसे चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से मिला दीजिए। हमारा रेमेडी बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल लगातार तीन दिनों तक या लगातार पाँच दिनों तक करना है। दोस्तों होगा यह कि जब आप इसका लगातार इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पेट की चर्बी पिघलने लगेगी और आपका वजन कम होने लगेगा। दोस्तों इसको खाने के आधे घंटे पहले और खाने के आधे घंटे बाद इसका लगातार आपको सेवन करना है, लगातार तीन दिन तक या पाँच दिन तक। और आप देखेंगे कि मात्र पाँच दिन में आपका पंद्रह किलो वजन कम हो जाएगा, पेट की चर्बी कम हो जाएगी। और इस नुस्खे की मदद से, इस रेमेडी की मदद से आपकी पेट संबंधी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों ये था आज का नुस्खा कि कैसे अपने पेट की चर्बी को कम किया जाए, अपने वजन को कम किया जाए। यदि आपको नुस्खा और रेमेडी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में।